नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि आप एक अच्छे अच्छे स्टूडेंट हैं तो आप इस वीडियो के माध्यम से आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। आप बहुत अच्छा जो स्टडी करने की रू, रूल रेगुलेशन है वो अच्छी हो जाएगी, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कौन सा शहर किस नदी के मुहाने पे किनारे पे बसा है, ठीक है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है, पूछ लेता है, ठीक है। तो उस क्वेश्चन के बारे में इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं। अगर उज्जैन की बात करें तो उज्जैन जो है ये सिप्रा नदी के किनारे है और सूरत जो है वो ताप्ती नदी के किनारे है। कटक की बात करें तो वो महानदी के किनारे है, कटक बसा है। संबलपुर भी महानदी के किनारे बसा है और अहमदाबाद जो है वो साबरमती के किनारे बसा है, ठीक है। उसी हिसाब से अगर बद्रीनाथ की बात करें तो अलकनंदा नदी के किनारे बसा है बद्रीनाथ। जौनपुर गोमती नदी के किनारे बसा है। मथुरा यमुना नदी के किनारे बसा है। बरेली की बात करें तो वो रामगंगा नदी के किनारे बसा है। है उसी प्रकार से उसी क्रम में देखें हैदराबाद की बात करें तो मूसी नदी के किनारे हैदराबाद बसा है, ठीक है। और साथ में आगे अगर हम देखते हैं डिब्रूगढ़, ठीक है, डिब्रूगढ़ डिब्रूगढ़ की बात करें तो डिब्रूगढ़ जो है वो ब्रह्मपुत्र नदी के ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे डिब्रूगढ़ बसा है। और साथ ही बात करते हैं आगरा की, यमुना नदी के किनारे बसा है। कोलकाता की बात करें तो हुगली नदी के किनारे बसा है। और अयोध्या की बात करें तो सरयू नदी के किनारे अयोध्या बसा है। हरिद्वार गंगा नदी के किनारे बसा है। श्रीनगर झेलम नदी के किनारे बसा है। कोटा चंबल नदी के किनारे बसा है। जमशेदपुर स्वर्ण नदी के किनारे रेखा, जो स्वर्ण रेखा है उसके किनारे बसा है जमशेदपुर। लखनऊ की बात करें तो गोमती नदी के किनारे बसा है और कानपुर की बात करें तो गंगा नदी के किनारे बसा है, ठीक है। इसी क्रम में अगर देखें तो फिरोजा फिरोजपुर जो है वो सतलज नदी के किनारे है। विजयवाड़ा की बात करें तो कृष्णा नदी के किनारे है। दिल्ली की बात करें तो वो भी यमुना नदी के किनारे है। जबलपुर की बात करें तो नर्मदा नदी के किनारे जबलपुर बसा है। नासिक गोदावरी नदी के किनारे बसा है। तिरुचिरापल्ली की बात करें तो वो कावेरी नदी के किनारे बसा है तिरुचिरापल्ली, ठीक है। और इसी क्रम में अगर हम देखें तो कानपुर, जैसा मैंने बताया इंडस्ट्रियल एरिया, ये कानपुर गंगा नदी किनारे है, जो कि गंगा यहीं सबसे ज़्यादा प्रदूषित भी हो हो जाती है इंडस्ट्रियल एरिया की वजह से। और वहाँ पे साफ़ सफाई नमामि गंगे योजना के परियोजना के तहत वहाँ साफ़ सफाई भी अच्छा चल रहा है, ठीक है। कन्नौज की बात करें वो भी गंगा नदी के किनारे बसा है। और इधर बात करें श्रीरंगपट्टनम की तो वो कावेरी नदी के किनारे बसा है। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो के अंतर्गत अगर आपको जो भी सुझाव देना हो तो वो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट सेक्शन में लिखें। साथ ही अगर इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से आपको नोटिफिकेशन पहुंचेगा और कोई वीडियो मिस नहीं होगा, आपको नॉलेज होगा, और जो कि एकदम फ्री है। सब्सक्राइब का कोई पैसा नहीं लगता, कोई चार्ज नहीं लगता, कोई बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। और जैसा भी लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। Thank you for watching, best of luck. अच्छे से पढ़ते रहिए।